Dear student, we have to discuss about the sustainable development teaching, ethical and political challenges. हमने बात कर रहे हैं एथिक्स की, बात कर रहे हैं पॉलिटिकल चैलेंजेस की। देखें, जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट टीचिंग की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि हमारी टीचिंग जो है वो under the umbrella of sustainable development goals होनी चाहिए। अब यहाँ पर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट आ जाती हैं, एक टीचर्स पर्सनल एथिक्स वैल्यूज़ और दूसरा पॉलिटिकल। अब यहाँ जहाँ पर यहाँ डिफरेंस आएगा वो उसके लिए एक चैलेंज बन जाएगा। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर बात करते हैं कि हमें फेयर होना चाहिए। हम वहाँ पे बात करते हैं कि हमें किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर हमारा पॉलिटिकल इन्वायरमेंट ऐसा है, हमारा कल्चरल इन्वायरमेंट ऐसा है कि जहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन एग्जिस्ट करती है, वो चाहे किसी भी वजह से हो, वो जेंडर की वजह से हो, वो चाहे कास्ट की वजह से हो, रेस की वजह से हो, कल्चर की वजह से हो। अब मैं उसको बिलीव भी करता हूँ, यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये समझ लें कि ये एक चैलेंज है कि मैं डिस्क्रिमिनेशन को बिलीव भी करता हूँ और मैं डिस्क्रिमिनेशन के बारे में पढ़ा भी रहा हूँ, तो यहाँ पे एक तजाद आ जाता है। अब ये तजाद जो है ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है टीचर के लिए भी और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए भी। इसका मतलब ये हुआ कि मैं अगर इसको मुख्तसर अंदाज में बात करना चाहूँ तो इस first of all I have to change myself being a teacher, क्योंकि मैंने जिस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है अगर उस चीज़ के बारे में मेरे अपने जहन में तजादात मौजूद हैं तो मैं उसको प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं कर सकूँगा। इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है उनकी इम्प्लीमेंटेशन टीचर से होनी चाहिए। टीचर की टीचिंग तब इफ़ेक्टिव होगी जिस वक्त वो इन तमाम अमल पर ख़ुद अमल पैरा हो जा रहा होगा। अगर वो ख़ुद इन पर अमल कर रहा है तो उसकी पढ़ाई भी ठीक होगी, उसकी टीचिंग इफ़ेक्टिव भी होगी और बच्चे जो है उसके मुताबिक लर्न भी करेंगे।